नीलेश जब इन बातों को बताता है तब उनके वचनों को सुनकर धनुष क्या प्रतिक्रिया देता है? कहता है, भवतः वृत्तांतं श्रुत्वा दृष्ट्वा च अहमपि स्फूर्तिम अनुभवामि। एतादृशानि साधनानि सर्वेभ्यः दृष्टिबाधितेभ्यः सुलभानि भवेयुः। भवन, भवतः आपके वृत्तांतम, वृत्तांत को अर्थात ये जो घटनाक्रम पूरा सुनाया, वृत्तांत मतलब घटनाक्रम, श्रुत्वा सुनकर, तो आपके द्वारा बताए गए घटनाक्रम को सुनकर, दृष्ट्वा च देखकर, अहमपि मैं भी, स्फूर्तिम स्फूर्ति अर्थात ताजगी, अनुभवामी अनुभव कर रहा हूँ। निश्चित रूप से यह मेरे लिए नई जानकारियाँ हैं। तो नई जानकारियों को सुनते हैं तो निश्चित रूप से हम रोमांचित हो जाते हैं, आसान्वित हो जाते हैं। तो ऐसे ही धनुष भी नीलेश के वचनों को सुनकर आसान्वित हो जाता है, एक ताजगी का अनुभव करता है, स्फूर्ति का अनुभव करता है। कह एतादृशानि इस प्रकार के साधनानि साधन सर्वेभ्यः सबके लिए, दृष्टिपातितेभ्यः जो दृष्टि से बाधित हैं ऐसे उन सभी के लिए सुलभानि सुलभ अर्थात सरलता से प्राप्त भवेयुः हो, अर्थात ऐसे साधन जितने दृष्टिबाधित हैं, जितने जो देख नहीं सकते हैं, ऐसे उन सभी बच्चों के लिए, उन सभी के लिए ये साधन जो है उपलब्ध हो, ऐसा धनुष मानता है। यहाँ श्रुत्वा शब्द आया है, श्रु धातु अक्त प्रत्यय का प्रयोग हुआ है और इस तरह से बनता है शब्द श्रुत्वा। इसका तात्पर्य होता है सुनकर, दृष्ट्वा दृश्य धातु अक्त्वा प्रत्यय, इसका तात्पर्य होता है देखकर। यहाँ जैसे साधनानि एक शब्द आया है, साधन मूल शब्द है, नपुंसकलिंग का यह शब्द है। आ, तो साधनानि यह पद जो है प्रथम विभक्ति बहुवचन का रूप है। और सर्वेभ्यः, सर्वेभ्यः सर्व मूल शब्द है, पुल्लिंग का शब्द है, चतुर्थी विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। तो इस तरह से रूप बनता है सर्वेभ्यः, इसका तात्पर्य होता है सबके लिए। तो इस प्रकार के जो साधन हैं, जिस साधन के बारे में अभी नीलेश ने बताया कि वहाँ का जो संगणक है वो उनके वचनों को सुन करके लिख लेता है और वो मुझको मिला हुआ था, मुझको उपलब्ध था, वह मेरे मित्र के रूप में था, अर्थात जब चाहे तब मैं उसकी सहायता ले सकता था। तो ऐसे जो साधन हैं, ये सभी दृष्टिबाधित बच्चों को, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, उन सभी को उपलब्ध हों, ऐसा धनुष अपेक्षा करता है। तब नीलेश कहता है, आम धनुष, हाँ धनुष, तुम ठीक कह रहे हो, ऐसा कहता है। फिर धनुष कहता है, अस्माकं विद्यालये विविधोपकरणानि न सन्ति। अस्माकम, अस्मद मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति बहुवचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है हमारा। तो विद्यालय विद्यालय मूल शब्द है, सप्तमी विभक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है विद्यालय में। तो हमारे अस्माकम विद्यालय, हमारे विद्यालय में विविधोपकरणानि, विविध धन उपकरणानि इति विविधोपकरणानि, यहाँ पर गुण स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। तो हमारे विद्यालय में विविध प्रकार के उपकरण न संति नहीं हैं। ये जो तुम जितने बता रहे हो, आधुनिक यंत्रों के बारे में बता रहे हो, ये सभी हमारे विद्यालय में उपलब्ध नहीं हैं। ऐसी जानकारी धनुष जो है अपने मित्र नीलेश को देता है। तब नीलेश कहता है, क्या कहता है? ततः किम कर्तव्यम, तब क्या करना चाहिए? इसका मतलब ये है कि इस विद्यालय में मुझको संगणक जैसा कोई मित्र मिलेगा नहीं, तब हमें क्या करना चाहिए? ऐसा धनु नीलेश जो है अपना प्रश्न उपस्थित करता है। तब धनुष कहता है, क्या कहता है? वयम सर्वे छात्राः आवेदनं कुर्याम यत् अस्माकं विद्यालये समुचिता व्यवस्था भवेत्, तदैव अस्माकं मित्राणां विशेषावश्यकतायाः पूर्तिः भविष्यति। वयम सर्वे छात्राः, हम सभी छात्र, आवेदनम कुर्याम अर्थात आवेदन करते हैं, हम सभी छात्रों को आवेदन करना चाहिए। कुर्याम क्री धातु विधि लिंग लकार उत्तम पुरुष बहुवचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य है करना चाहिए, हम सभी छात्रों को आवेदन करना चाहिए। यत जिससे अस्माकं विद्यालय हमारे विद्यालय में समुचिता, समधन उचिता इति समुचिता, सम उपसर्ग है तो समुचित अर्थात भली प्रकार से ठीक ठीक व्यवस्था भवेत, व्यवस्था हो, भवेत, भवेत मतलब होना चाहिए। भू धातु है, विधि लिंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य है होना चाहिए। तो हम सभी छात्रों को मिलकर आवेदन करना चाहिए जिससे हमारे विद्यालय में इस तरह के जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं उन सभी के लिए समुचित व्यवस्था हो, ऐसा धनुष कहता है। फिर आगे कहता है, क्या कहता है? तदैव अस्माकं मित्राणां विशेषावश्यकतायाः पूर्तिः भविष्यति, तदैव तदा धन एव इति तदैव, यहाँ पर वृद्धि स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। तो इसका तात्पर्य होता है इससे ही अस्माकम हमारे मित्राणाम मित्रों के विशेष आवश्यकता या विशेष धन आवश्यकता या इति विशेष आवश्यकता या, यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। आवश्यकता या, आवश्यकता मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति एक वचन का यह रूप है। तो विशेष आवश्यकता की पूर्ति भविष्यति, पूर्ति होगी। इसके लिए क्या करना पड़ेगा? हम सभी छात्रों के द्वारा एक आवेदन लिखना होगा। आवेदन हम देंगे तो निश्चित रूप से उस आवेदन पर सुनवाई होगी, जिससे हमारे विद्यालय में इस तरह से जितने विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं उनके लिए समुचित व्यवस्था होगी और कोई भी हमारे विद्यालय को हीन नहीं कहेगा। जिस तरह से नीलेश अभी कह रहा है कि मेरे पूर्व विद्यालय में इस तरह की सुविधाएं थी, इस विद्यालय में नहीं है, इस तरह की बातें फिर नहीं होगी। ये विद्या, ये सुविधाएं हमारे विद्यालय में भी सबके लिए, जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं उनके लिए हो, इसके लिए हम सबको मिलकर एक प्रयास करना होगा, एक आवेदन करना होगा, जिससे नीलेश जैसे जो हमारे मित्र हैं उन सभी के लिए विशेष आवश्यकताओं की पूर्ति इस विद्यालय में संभव होगी, ऐसा धनुष कहता है। अब इनके वचनों को सुनकर नीलेश कहता है, क्या कहता है? उत्तमः विचारः भवतः। भवतः हे मित्र, आपका यह जो विचार है यह बहुत ही उत्तम है। तो इस तरह से इस पाठ में हमने देखा कि दो मित्र हैं, धनुष और नीलेश, वे दोनों किस तरह से विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के विषय में चिंतन करते हैं। निश्चित रूप से यह पाठ हम में भी विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के प्रति एक चेतना जागृत करने का कार्य करती है और उन सब के लिए समुचित व्यवस्था विभिन्न विद्यालयों में होना चाहिए, इसके लिए यह बल देती है। और आजकल विभिन्न विद्यालयों में इस तरह की सुविधाएं शासन द्वारा उपलब्ध कराई जा रही हैं, कराई गई हैं। निश्चित रूप से यदि हमें जान, आपको जानकारी नहीं है तो आपको अपने शिक्षकों से बात करनी चाहिए, उनके माध्यम से जो इस तरह के विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं इनके विशेष आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए शासन द्वारा जो प्रयास किया जा रहा है इसकी जानकारियां भी हमें प्राप्त होंगे। आइए अब इस पाठ के जो अभ्यास हैं उन्हें हल करते हैं। प्यारे बच्चों, अभी यहाँ जो अभ्यास दिए जा रहे हैं ये एक नमूने मात्र हैं। आवश्यक नहीं कि किसी परीक्षा में या विभिन्न परीक्षाओं में इनमें से ही प्रश्न पूछे जाएं, पाठ के आधार पर भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो आइए अभी ये जो अभ्यास पाठ में दिए हुए हैं इन्हें हम कल हल करते हैं।
सबसे पहले निर्देश निर्देश है रिक्त स्थानानि पूरयत, अर्थात रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। प्यारे बच्चों ध्यान दीजिएगा, जब कभी ऐसा निर्देश दिया जाता है तो कभी-कभी कुछ विकल्प दिए जाते हैं, उन विकल्प में से सही विकल्प क्या है इसका चयन करना होता है। लेकिन कभी-कभी केवल रिक्त स्थान के प्रश्न ही दे दिए जाते हैं, अर्थात एक वाक्य में से या कुछ वाक्यों में से कुछ शब्द को वहां से हटा दिया जाता है और उन वाक्य शब्दों को वहां स्थापित करते हुए में रिक्त स्थान की पूर्ति करनी होती है। आइए देखते हैं यहाँ किस तरह के अभ्यास दिए गए हैं। प्रश्न है, मम फिर रिक्त स्थान स्थानांतरणम अस्मिन् नगरे अभवत्, अर्थात मम मेरा स्थान रिक्त स्थान स्थानांतरणम स्थानांतरण अस्मिन् नगरे इस नगर में हुआ, ये कहा गया। तो ये प्रश्न जो है पाठ से संबंधित है। पाठ को हमने ध्यान से पढ़ा, तब वहां पर नीलेश का यह कथन आया था, क्या कि मम मातुः स्थानांतरणम अस्मिन् नगरे अभवत्। तो यहाँ से वो पंक्ति आई है कि इसके स्थानांतरण की बात की गई है, नीलेश की माता का। तो यहाँ हमको लिखना होगा मम मातुः स्थानांतरणम अस्मिन् नगरे अभवत्, अर्थात मेरी माता का यहाँ स्थानांतरण हुआ, ये कहेंगे। हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला अभ्यास है विद्यालयम रिक्त स्थान विशेषः मार्गः निर्मितः, अर्थात विद्यालय में विशेष मार्ग बना हुआ है, लेकिन रिक्त स्थान है तो रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। तो विद्यालयम परितः दृष्टिबाधित मित्राणाम कृते विशेष मार्गः निर्मितः। विद्यालय के चारों ओर दृष्टिबाधित मित्रों के लिए विशेष मार्ग बना हुआ है। तो ऐसा करेंगे। परितः यह जो शब्द कहा जा रहा है इसके योग में द्वितीया विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो विद्यालय के चारों ओर, यहाँ पर विद्यालय से होना चाहिए, विद्यालय से नहीं होकर क्या हुआ है विद्यालयम। क्यों? क्योंकि परितः का योग होता है, तो परितः योगे द्वितीया, इस सूत्र से यहाँ पर विद्यालय में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग हुआ है। चलिए अगला प्रश्न है, द्वार मध्य रिक्त स्थान कक्षायाः संख्या लिखिता। द्वार मध्य, द्वार के बीच में फिर रिक्त स्थान है, कक्षा या कक्षा की संख्या लिखिता, संख्या लिखी है, ये कहा गया।
तो कैसे लिखा गया है, इसके विषय में प्रश्न है। तो रिक्त स्थान की पूर्ति करते हुए लिखना है हमें। तो द्वार मध्य ब्रेल लिप्या कक्षायाः संख्या लिखिता। द्वार के बीच में ब्रेल लिपि से संख्या लिखी हुई है। अगला प्रश्न है, रिक्त स्थान अपि मम मित्रम, अर्थात खाली स्थान मेरा मित्र है। किसको मित्र बताया गया वहां? वहां नीलेश जो था उसके द्वारा एक यंत्र को जिसका नाम था संगणक, उसको अपना मित्र कहा। तो लिखेंगे संगणकः अपि मम मित्रम, संगणक भी मेरा मित्र है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, विद्यालये समुचिता खाली स्थान भवेत। विद्यालय में समुचित होना चाहिए। क्या समुचित होना चाहिए? व्यवस्था। तो विद्यालये समुचित व्यवस्था भवेत, विद्यालय में समुचित व्यवस्था होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए? क्योंकि इससे सभी बच्चों को पढ़ने का समान अवसर और आगे बढ़ने का भी समान अवसर प्राप्त होगा, इसलिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला अभ्यास का जो निर्देश है वह है संस्कृत भाषया उत्तरत। संस्कृत भाषा के माध्यम से उत्तर दो, ये कहा गया है। तो यहाँ ध्यान देना है हमें कि यहाँ तो प्रश्न पूछा गया है, उसका उत्तर जो है हमें संस्कृत में लिखने के लिए कहा गया है, लेकिन हो सकता है कभी किसी परीक्षा में प्रश्न ये ही हो और इनका उत्तर हिंदी में लिखने के लिए कहा जाए। तो इसलिए हम इन प्रश्नों के अभी जो प्रश्न यहाँ पर आएंगे उनके उत्तर संस्कृत में तो लिखेंगे ही, साथ ही हिंदी में भी उनका उत्तर क्या होगा इसके विषय में भी अभ्यास करेंगे। तो आइए प्रश्नों को लेते हैं। प्रश्न है, नीलेशः केन माध्यमेन पठति। प्रश्नों को समझना भी आवश्यक है। प्रश्न क्या पूछा गया है इसको समझेंगे तभी हम उसका उत्तर दे पाएंगे। तो प्रश्न कहता है नीलेशः केन माध्यमेन पठति, नीलेश किस माध्यम से पढ़ता है। तो पाठ में जो नीलेश है विशेष आवश्यकता वाला बच्चा है, तो इसके लिए पढ़ने का साधन क्या था, किस माध्यम से वह पढ़ता था? ब्रेल लिपि के माध्यम से, बिल्कुल सही। तो उत्तर लिखेंगे नीलेशः ब्रेल लिपि माध्यमेन पठति, अर्थात नीलेश ब्रेल लिपि के माध्यम से पढ़ता है। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, संगणकः किम कर्तुम शक्नोति। संगणक क्या करने में समर्थ होता है।
तो संगणक के तो वैसे बहुत से कार्य हैं, आप सभी जानते हैं, लेकिन इस पाठ में संगणक के किस कार्य की या किस विशेषता की चर्चा की गई है, उस विशेषता को आपको यहाँ लिखना है। तो उत्तर लिखेंगे, संगणकः वचनम श्रुत्वा लिखितुम शक्नोति, अर्थात संगणक वचनों को सुनकर लिखने में समर्थ होता है, अर्थात यह विशेषता उसकी बताई गई, तो ये लिखेंगे। चलिए अगला प्रश्न है, धनुषः कथम मित्रस्य सहायतां करोति? धनुष कैसे मित्र की सहायता करता है? तो पाठ में हमने पढ़ा धनुष किस तरह से अपने मित्र नीलेश की सहायता करने का प्रस्ताव देता है, तो उसके विषय में पूछा गया है। तो उत्तर लिखेंगे, धनुषः विशेषावश्यकता पूर्तये मित्रस्य सहायतां करोति। धनुष जो है वह विशेष आवश्यकता की पूर्ति की बात करके मित्रस्य सहायतां करोति, मित्र की सहायता करता है। अगला प्रश्न है, किम तव विद्यालये नीलेशस्य शिक्षार्थम व्यवस्था अस्ति? किम क्या, तव मतलब तुम्हारे, विद्यालय विद्यालय में, नीलेशस्य नीलेश की, शिक्षार्थम शिक्षा के लिए, व्यवस्था अस्ति व्यवस्था है। क्या आपके विद्यालय में नीलेश जैसा कोई बच्चा है, उसके लिए शिक्षा की समुचित व्यवस्था है? बिल्कुल ठीक है। तो आपके विद्यालय में है, अच्छी बात है, नहीं है तो ये होना चाहिए। लेकिन प्रश्न कहाँ किया गया है? प्रश्न किया गया है धनुष के विद्यालय में। तो धनुष के विद्यालय में नीलेश जैसे बच्चों के लिए विशेष शिक्षा की व्यवस्था थी क्या? नहीं। तब लिखेंगे न विद्यालये नीलेशस्य शिक्षार्थम व्यवस्था, अर्थात नहीं, विद्यालय में नीलेश की शिक्षा की व्यवस्था नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, ततः किम कर्तव्यम? ततः मतलब तब, किम क्या, कर्तव्यम करना चाहिए। जब विद्यालय में नीलेश जैसे विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए विशेष शिक्षा की व्यवस्था नहीं की गई है, तब ऐसे में क्या करना चाहिए? तो क्या करना चाहिए, धनुष ने क्या उपाय बताया था पाठ में, उसके आधार पर उत्तर लिखेंगे। तब उत्तर लिखेंगे, वयं सर्वे आवेदनं कुर्याम यत् अस्माकं विद्यालये समुचिता व्यवस्था भवेत् इति अस्माकं कर्तव्यम्। अर्थात हम सभी के द्वारा एक आवेदन करना चाहिए जिससे हमारे विद्यालय में समुचित व्यवस्था हो, और ऐसा करना यह हम सबका कर्तव्य है। तो प्यारे बच्चों, इस तरह से हम इन प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं। पाठ में जो प्रश्न पूछे जाते हैं या विभिन्न परीक्षाओं में जो प्रश्न पूछे जाते हैं वे तरह-तरह के होते हैं। तो अभी हमने कुछ प्रकार देखा और अब आइए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए देखते हैं कि यहाँ किस तरह के अभ्यास के प्रश्न दिए हुए हैं। निर्देश है स्तंभ मेलनम कुरुत, अर्थात सही जोड़ी बनाइए या स्तंभ को सुमेलित कीजिए, ये कहा गया है। अर्थात यहाँ दो खंड दिए जा रहे हैं, दोनों खंड में कुछ शब्द दिए हैं, उनमें सुमेल करना है, अर्थात उचित संबंध जोड़ना है। खंड अ में जो शब्द दिए हुए हैं वे शब्द हैं पठितुम, स्पृत, वे शब्द हैं पठितुम, स्पृष्ट्वा, पठनम, कृतवान, गतः, ये शब्द यहाँ दिए हुए हैं। और इनके साथ सामने जो शब्द दिए हुए हैं वे शब्द हैं त, तुमुन, त्वा, ल्युट और त्वतु, ये शब्द इनके सामने दिए हुए हैं। अर्थात यहाँ जितने शब्द दिए हुए हैं, खंड अ में जितने शब्द दिए हुए हैं, इन सभी, ये सभी शब्द कैसे हैं? ये सभी कृदंत युक्त शब्द हैं, कृदंत प्रत्ययों से युक्त शब्द हैं। और इनके सामने खंड में जो शब्द दिए हुए हैं वे सभी कृदंत प्रत्यय हैं। अर्थात ये जो कृदंत शब्द हैं, इन शब्दों में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, इसकी हमें सही जोड़ी बनाना है। तो पठितुम यह शब्द देखते हैं, इसमें पठ धातु है और तुमुन प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। तो तुमुन को हम क्या करेंगे, सही उत्तर के खंड बनाएंगे और वहां पर फिर लिखेंगे पठितुम के आगे लिखेंगे तुमुन। इसी तरह से स्पृष्ट्वा, यहां पर स्पृश ये क्या है, यह धातु है और इसमें अक्त्वा प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। तो लिखेंगे आ, सही उत्तर के कॉलम में लिखेंगे स्पृष्ट्वा के आगे अक्त्वा। फिर पठनम, पठ धातु है और यहाँ पर ल्युट प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। तो यहाँ लिखेंगे पठ, पठनम के आगे ल्युट।
इसी तरह से कृतवान कृतवान में कृ धातु है और अक्तवतु प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। तो लिखेंगे कृतवान के आगे में अक्तवतु। फिर गतः, गम धातु है अक्त प्रत्यय का यहाँ प्रयोग हुआ है। तो गतः के आगे लिखेंगे अक्त। तो इस तरह से हम ये जो सही जोड़ी बनाइए या स्तंभों को सुमेलित कीजिए, यह जो अभ्यास है, इसका हम इस तरह से हल कर सकते हैं या इसी तरह से और भी अन्य जो प्रश्न दिए जाएँ, उनको हम हल कर सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है पाठात चित्वा उपसर्ग युक्त पदानि लिखत। अर्थात पाठ से चुनकर उपसर्ग युक्त पदों को लिखो, ये कहा जा रहा है। तो हमने पाठ पढ़ा, पाठ में बहुत से शब्द आए हैं जिनमें उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। तो किस तरह के उपसर्गों का चयन करना है? यथा एक उदाहरण दिया गया है, आगच्छतु, आ उपसर्ग है, गम धातु है, लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है। तो जिस तरह से आगच्छतु शब्द है, इसी तरह से और कौन-कौन से शब्द हैं जिनमें उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, उन शब्दों को हमें चयन करके लिखना होगा। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा? तो इसके लिए हम ब्रेललिपि, यह जो पाठ है, इसको भली भांति देखें और फिर उनमें जो उपसर्ग युक्त पद हैं उन उपसर्ग युक्त पदों को हम छांट कर लिखेंगे। तो हमने चूंकि पाठ को अध्ययन किया है, पाठ को हम भली भांति देख भी लिए, अब इस आधार पर उपसर्ग युक्त पदों को अलग करके लिखते हैं। तो वे उपसर्ग युक्त पाठ में जो प्रयुक्त शब्द हैं वे हैं उपविशतु, सुलभानि, संस्पृश्य, अनुभवामि, उपलब्धानि, समुचिता। ये पद जो हैं उपसर्ग से युक्त पद हैं। तो निश्चित रूप से आपको इस तरह के उपसर्ग युक्त पदों को पहचानना आ जाएगा, क्योंकि हम जब पाठ को पढ़े उस समय इनका अध्ययन हमने समय-समय पर किया भी है। आइए अब आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है अधोलिखितानां शब्दानां विलोम पदम लिखत, अर्थात नीचे लिखे हुए शब्दों के विलोम पद लिखो, ये कहा जा रहा है। तो कुछ शब्द यहाँ दिए हुए हैं, उनके कभी पर्याय भी पूछा जा सकता है, कभी विलोम भी पूछा जा सकता है। तो यहाँ जो शब्द दिए जा रहे हैं उनके विलोम पद हमें लिखने के लिए कहा जा रहा है। शब्द लेते हैं, शब्द है शोभनम। शोभनम का विलोम कहना है, तो शोभनम अशोभनम।
उपलब्धानि तो इसका विलोम क्या हो जाएगा? अनुपलब्धानि। मित्रम, मित्र का विलोम क्या होगा? शत्रु। तो मित्रम का क्या हो जाएगा? शत्रुम। सुलभानि, इसका विलोम क्या हो जाएगा? दुर्लभानि। स्फूर्तिम, इसका विलोम होगा आलस्यम। तो इस तरह से जो यहाँ शब्द दिए हुए हैं, इनके विलोम पद हम लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला अभ्यास है, अगला अभ्यास है अधोलिखितानां प्रश्नानां उत्तराणि मातृभाषया लिखत। अर्थात नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर मातृभाषा में लिखो, ये कहा जा रहा है। लेकिन कभी हो सकता है किसी परीक्षा में प्रश्न यहाँ जो दिए जा रहे हैं वे ही हों और उनके उत्तर संस्कृत में लिखने के लिए कहा जाए। तो इसलिए यहाँ जो प्रश्न दिए जा रहे हैं इनके उत्तर हम मातृभाषा में अर्थात हिंदी में तो तैयार करेंगे ही, साथ ही संस्कृत में भी इन प्रश्नों के उत्तर तैयार करेंगे। आइए प्रश्नों को लेते हैं। प्रश्न है, ब्रेल लिपि कीदृशी भवति, अर्थात ब्रेल लिपि कैसी होती है, ये प्रश्न किया गया है। तो उत्तर क्या होगा? उत्तर है कि ब्रेल लिपि जो है पढ़ने और लिखने की एक विशिष्ट लिपि है। तो उत्तर लिखेंगे, ब्रेल लिपि है पठनस्य लेखनस्य च विशिष्टा लिपि, अर्थात ब्रेल लिपि पढ़ने और लिखने की विशिष्ट लिपि है, ये कहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, तव दृष्टिबाधितम मित्रम अस्ति, प्रश्न किया गया है। तव मतलब तुम्हारे दृष्टिबाधित मित्रम, तुम्हारे दृष्टिबाधित मित्र है, अर्थात कोई तुम्हारा दृष्टिबाधित मित्र है। यदि है तो हम लिखेंगे आम, हाँ मेरा दृष्टिबाधित मित्र है, ऐसा कहेंगे। और यदि नहीं है तब क्या लिखेंगे? न मम दृष्टिबाधितम मित्रम, अर्थात मेरा दृष्टिबाधित कोई मित्र नहीं है, ऐसा कहेंगे। है तो आम कहेंगे, आम का मतलब होता है हाँ और न का मतलब होता है नहीं। यदि आपका कोई दृष्टिबाधित मित्र है तब लिखेंगे आम, हाँ, और नहीं है तब लिखेंगे न। तो न दृष्टिबाधितम मित्रम अस्ति या दृष्टिबाधितम मित्रम नास्ति, अर्थात मेरा कोई दृष्टिबाधित मित्र नहीं है। और यदि है तो आम मम दृष्टिबाधितम मित्रम अस्ति, हाँ मेरा दृष्टिबाधित मित्र है, ऐसा इसका उत्तर लिखेंगे।
चलिए अगला प्रश्न है, ब्रेल लिप्यां पुस्तकानि कुत्र उपलब्धानि भवन्ति? ब्रेल लिपि में लिखे हुए पुस्तक कुत्र उपलब्धानि भवेत् भवन्ति? ब्रेल लिपि में लिखे हुए पुस्तक कहाँ उपलब्ध होते हैं? तो सामान्य रूप से ब्रेल लिपि में जो लिखे हुए पुस्तक हैं ये विभिन्न विद्यालयों में उपलब्ध होते हैं। साथ साथ जितने पुस्तकालय हैं वहाँ ये उपलब्ध होते हैं, जो विशेष संस्थाएं हैं वहाँ उपलब्ध होते हैं। तो विद्यालयों में भी आजकल ब्रेल लिपि से युक्त जो पुस्तकें हैं इनकी व्यवस्था शासन द्वारा किया गया है, समय समय पर किया भी जाता है। तो उत्तर लिखेंगे, ब्रेल लिप्यां पुस्तकानि विद्यालयेषु उपलब्धानि भवन्ति। ब्रेल लिपि से युक्त पुस्तक विद्यालयों में उपलब्ध होते हैं। आपके विद्यालय में है कि नहीं, इसकी आपको जानकारी प्राप्त करनी है। तो इसके लिए क्या करना होगा, आपको अपने शिक्षकों से पूछना होगा और कैसा होता है ये आपको वहाँ जाकर देखना भी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, त्वं संगणकं जानासि। त्वं मतलब तुम, संगणक मतलब संगणक के विषय में, जानासि जानते हो, तुम संगणक के विषय में जानते हो, यह पूछा जा रहा है। यदि आप जानते हैं तो आप लिखेंगे आम, अहम संगणक विषये जानामि, ये कहेंगे। और नहीं जानते हैं तब लिखेंगे न, अहम संगणक विषये न जानामि, नहीं मैं संगणक के विषय में नहीं जानता हूँ, ये कहेंगे। हाँ, लेकिन आज समय बदल रहा है, तकनीकी युग है, तो इसलिए जो विभिन्न तकनीक से युक्त यंत्र हैं, तकनीकी ज्ञान है, इन सबसे हमें परिचित होना आवश्यक है। तो निश्चित रूप से आप सभी संगणक के विषय में जानते हैं तो अच्छी बात है, और नहीं जानते हैं तो आप सबको जानना चाहिए, और जानते हैं तो और अधिक उसके विषय में जानकारियाँ प्राप्त करनी चाहिए। चलिए अगला प्रश्न है, विद्यालये कीदृशी व्यवस्था भवेत्? विद्यालय में कैसी व्यवस्था होनी चाहिए, ये प्रश्न पूछा गया है। तब इसका उत्तर क्या होगा? उत्तर है, विद्यालये विशेषावश्यकता बालकेभ्यः समुचिता व्यवस्था भवेत्। विभिन्न विद्यालयों में विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे होते हैं इनके लिए सभी प्रकार की समुचित व्यवस्था होनी चाहिए, ऐसा हम उत्तर लिखेंगे। तो प्यारे बच्चों, अभी हमने यह पाठ पढ़ा ब्रेल लिपि है और निश्चित रूप से इस पाठ के माध्यम से हमें यह चेत, इस चेतना का संचार होता है कि सभी विद्यालयों में जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे होते हैं इनके लिए समुचित व्यवस्था होनी चाहिए, क्योंकि समावेशी शिक्षा ये सभी बच्चों का अधिकार है। सभी बच्चों को उचित शिक्षा प्राप्त हो, यह शासन का भी प्रयास है। हमारा भी दायित्व बनता है कि हमारे विद्यालय में यदि इनके लिए इस तरह की सुविधाएं नहीं हैं तो वो उन सुविधाओं को उपलब्ध कराने के लिए जिस तरह से धनुष ने अपने विद्यालय में प्रयास करने की बातें कही हैं, वैसे ही हम सबका दायित्व बनता है कि हम सब भी अपने विद्यालयों में इस तरह की सुविधाएं देने, दिलाने के लिए या उपलब्ध कराने के लिए अपना महत्वपूर्ण योगदान अवश्य दें। और साथ ही हमने इस पाठ के माध्यम से देखा कि इस तरह से सरल भाषा में संस्कृत में वार्तालाप किया जा सकता, संवाद किया जा सकता है किसी भी विषय को लेकर के। साथ ही साथ हम संस्कृत के विभिन्न व्याकरणिक पहलुओं से भी इस पाठ के माध्यम से परिचित हुए। निश्चित रूप से यह पाठ संस्कृत में वार्तालाप की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण सिद्ध हो रही है। तो प्यारे बच्चों, अंत में सर्वेभ्यो नमो नमः।